दोस्तो अपने अगर हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज प्लीज सब्सक्राइब कर लें और बगल वाले घंटे को भी दवा दें क्योंकि हम लाते रहते हैं नए-नए बिजनिस आइडियाज और नएनी जैनकारी के वाला फेल बताने जा रहा हूं नोटबुक मेकिंग बिजनस के बारे में नोटबुक की डिमांड हमेशा बनी रहती है क्योंकि यह हर घर में यूज होता है और इसे स्कूल चायल्ड से लेकर कॉलेज में पढ़ने वाले लोग भी यूज करते हैं तो इस वीडियो में हम आपसे डिस्कूस करेंगी नोटबुक मेकिंग बिजनस से रिलेटेट टॉपिक जिसे इस बिजनस के लिए हमें कितना स्पेस चाहिए इसके लिए कौनसे मशीन की जरत परती है इसके लिए कौनसा रामेट्रिल चाहिए इसके लिए मशीन कहां से होगा इस बिजनेस को सुरू करने के लिए लोन कहां से मिल सकता है अब कि पनी सबसेडिय मिलती है कि अधु करने करता इस बैक मिलती है कि इस बिजनस को करने के लिए हमें कितने स्पेस के जुरुत होती है अगर आप मैनिफक्टर यूनिट लगा करके स्टार्ट करना चाहते है तो आप कम से कम इसके लिए कम से कम तीस गज जगर की जुरुत होगी अब आप बात करते हैं मशीन अबम रॉम मेटरियल्स की इस बिजनस में चार्टरा की मशीन यूज होती है पहला अस्टेचिन मशीन दूसरा कटन मशीन तिसरा स्कॉर्रिंग मशीन और चौथा पकेजिंग मशीन स्टेचिन मशीन में मैनुवल और अटिमेटिक दोनों होता है पर रहा मेटरियल्स जो यूज होता है वो होता है रूल पेपर और नोटबुक कभार अगर आप गत्ते वाली बनाना चाहते हैं तो उसके लिए गत्ता यूज होता है इस बिजनस में अती है ये कंपनी सारी चीज़े अबेल कराती है तथा मसीन चलाने की टेनि भी प्रोवाइड करती है अगर आप बड़े लेबल पर इस बिजनस को अस्चार्ट करना चाहते हैं तो सारे मसीने वो रूमेटरियल्स को लेकर के कम से कम 6 से सारे 6 लाक में मसीन और इस तरह कुछ ही समय में नोटबुक बनके बिकने के लिए तयार हो जाती है 15 से 20 मिनट के अंदर कम से कम 6 से 8 कौपियां बनके तयार हो जाती है कौपी बनके तयार हो जाने पर इसे अवशक्ता अनुसार पैक करना पड़ता है यदि पैकिंग की बात की जाए तो इसे होलसेल अत्वा रिटेल के रूप में पैक किया जा सकता है होलसेल में पैक करने के लिए बड़े पैकिज बनाए जा सकते हैं बड़े बड़े बैक्स में डीलर को अवशक्ता के अनुसार कौपी पैक किया जा सकता है यदि retail में अपना brand सीधे सीधे उतारना चाहते हैं तो इसके प्रती packet 6 copy का pack बनाएं और women stationary दुकानों पर जाएं और उनको अपनी copy के rates बताकर आप अपनी copy बेच सकते हैं आपका business अगर चलने लगे तो उसे साबसे आप अपने machine को बढ़ा कर इसकी बाद आती है license की बाद कि इस business के लिए कौन-कौन सा license की जरुक परती है तो इस business को शुरू करने के लिए आप अपना brand बना कर बेचना चाहते हैं तो brand registration कराना होगा आप बिना brand के भी note को market में बेच सकते हैं इसके लिए आप उत्यों का अधार में अपने company को register करा सकते हैं आप company registration करा सकते हैं बिना company registration कराया भी इस काम को शुरू कर सकते हैं बागी बात रही GST की GST की जुरुरता परती है जब आपका turnover बीच लाग से उपर चला जाता है उसके नीचे GST में register कराने की कोई जुरूत नहीं परती है तो आप बिना GST के भी इस business को start कर सकते हैं इसके आगे हम बात करते हैं कि इसकी marketing जो हम product बनाएंगे उसकी marketing कहां करेंगे तो marketing करने के लिए अगर आप wholesaling करते हैं तो wholesaler से contact करना होगा आगर आप retailing करना चाहते हैं तो से tyre render stuff से shipment करना होगा जानेंट लिए स्टोर से kim होगा किपल्याना도 कोंटेक्ट करना होगा अगर ऐप manufacturing लिइनागर की अपना business स्टार्ट करना चाहते हैं तो आपको wholesaler से contact करना होगा अगर आप ज़्यादा order चाहते हैं इंडिया मार्ट, ट्रेड इंडिया ज़स्टाइल में संपर कर सकते हैं और इन सब को करने के बाद आप अपना business से start कर सकते हैं इसके लिए आप एक अपना marketing साफ रख सकते हैं जो market को देखेगा और कम से कम दो लेवर की जरत पड़ेगी जो notebook बनाने में machine को handle करते हैं जो कि notebook की demand market में बहुत ही ज़्यादा होती है इसे आप rural areas पे start करें या urban areas पे start करें सारी जवापे इसकी demand बहुत ज़्यादा होती है जहां तक loan और subsidy की बात है आप सरकार के website PMEGP Google में type करें उस site खुल जाएगी वहाँ पे आप इस business related loan के बारे में देख सकते हैं कि इसमें कितना loan मिल सकता है कितनी subsidy मिलती है और business loan के लिए आप अपने नदी के bank में जाके contact कर सकते हैं उसे बात कर सकते हैं कि हमें loan की जुरत है तो हमें इसके लिए कौन-कौन से document की जुरत पड़ीगी आप सारे documents available कराएं उसके बात आपको bank से business loan मिल सकता है इसमें ज़्यादा training की भी जुरत नहीं परती है एक दिन के training इसके लिए काफी हो सकता है तो अभी हमने आपको दिखाया कि इसमें कितने machine होती है और ये कैसे कैसे काम करती है इस business को करना बहुत ही आसान है आप कहीं पर भी इस काम को सुरू कर सकते हैं इसके लिए तीन बंदे की जरत थोड़ी की एक marketing इस्टाफ रख सकते हो अगर आपको कुछ भी पूछना हो इस वीडियो के बारे में आप हमारे comment box में पूछ सकते हैं हम आपके मदद करने के लिए हमेशा ही तैयार है हमारे वीडियो को लाइक करें शेयर करें अमीद करता हूँ दोस्तों वीडियो पसंदा है अगर आपने वीडियो कमारे शेयर ने किया है तो प्लीज चलों सब्सक्राइब कर दोस्तों को मिलता रहे जिना पहले से चलों सब्सक्राइब के लिए उनका भूब दिन्नेवाद माफ़ रहे हूँ आपके लिए जहिंद वंद मात्रम